आज मैं आपके साथ मसाला बोटी की रेसिपी शियर करने लगी हूँ तो चले आएं शिरू करते हैं बिसमिल्ला रखने रही यहां मैंने एक किलो बोनेस बीफ बोटी ले लिए आप जाएं तो गोड़ भी ले सकते हैं और इसमें जो मैं इंग्रेडियंस शामिल करने वाली हूँ वह मैं आपको बताती हूँ इसमें हम लेंगे 1.5 टीजपून हल्दी 1.5 टीजपून सॉल 2.5 टीजपून सुखे धनिया और 1.5 टीजपून लाल मिर्च पिसी हुई और एक हम ले लेंगे जलवंतरी कपीज और हम इसमें शामिल करेंगे 1 टीजपून गरम मसाला और 1 टीजपून जीरा पॉडर और 1.5 टीजपून में या करी पॉडर ले रहे हूँ यह ऑप्शनल है तो में लिए है टू टेबल स्पून लैसे नजरका पेस्ट और 1.5 टीजपून में लिए है कसूरी मैत्वी और 2 में इसमाल करूंगी हरी मिट्चे और 2 ही टेबल स्पून में लिए है लेमन ज्यूस और इसमें हम शामिल करेंगे 1.5 अब गप दही और 2 मीडियम साइज की प तो चन्याय शुरू करते हैं अब हम क्या करेंगे कि गोश्ट में हम यह लहसन अदरका पेस्ट इसको शामिल कर देते हैं यह कसूरी मैत्वी इसमाल कर देते हैं कि इसमें हम हल्दी पॉडर को शामिल कर लेते हैं हाफ टीस्पून हल्दी पॉडर है और हाफ टीस्पून सॉल्ट है तू टीस्पून सुख़ निया है वन टीस्पून रोस्टेट जीरा पॉडर है वन एंना हाफ टीस्पून लान मिर्च है हाफ टीस्पून करी पॉडर है हाफ टीस्पून हाफ कप ओल है हाफ कप ही योगर्ट है और यह हमार पास जो फ्राइड ओनियं थी इसको शामिल कर लेंगे और इसमें वन टीस्पून यतना अभी हम थोड़ा सा इसमें लेमन जू शामिल कर लेंगे और बाकी मैं आपको बताऊंगे कब शामिल करना है और इसको अब हम अच्छी तरह जो है मिक्स कर लेंगे अब हमने अच्छी तरह मिक्स करने के बार इसको अब हमने अच्छी तरह मिक्स करने के बार अब तकरीबन घंटा हो गया है अब तकरीबन घंटा हो गया है जो मैंने मेरिनेट गोष्ट किया था मैं कुकर में बना रही हूं आप लोग इसको पतीले में भी बना सकते हैं तो अब मैं अपना सारा गोष्ट यह कुकर में डालोंगी तो इसमें आदा कर दो काप जो है पानी का वो शामिल कर दोगी अब कर दोगी अब शामिल कर दो कर लिया है जैसे इसमें बाल आएगा इसको बन करके मैं इसको 10 मिनिट की स्टीम दोंगी तो भी मैं आपको आगे दिखाती है अब आप देख सेकते हैं कि गोश्ट पखने लगा तो इसको अब हम इस मैं आप कुकर को बन करने लगी हूं और जब इसमें स्टीम आ जाएगा तो मैं 10 मिनिट की इसको स्टीम दोंगी और उसके बाद मैं आपको बताती हूं कि आगे हमें क्या करना है अब इसमें हम जो है यह अपना वान लैमन जूस जो है टू टू टीबिस्पून के करीब है वह में इसमें आग पड़ूंगी हम अगी जो है अगे और बहूने लिए और बनके ट्यार है और अच्छी तरह यह भून गया है और जो मसाला है सारा बोल्थिंगा पड़ूंगी है , यह हमारा फाइन लुक ख है और इसमें हम आप जो है अपना आदा गरम मसाला जो मैंने वन टेबल स्पून धर के लिया था थोड़ा समय उपर से डालने के लिए रखेंगी हाफ्ती स्पून का बाकी हम सारा अपना ये मसाला बोड़ी में एड कर देते हैं तो अब मैं आप लोगों को इस टोड़ी शॉट करके इसका फाइनलिक दिखाते हूं कि हमारी मसाला बोड़ी कैसे लग रही है हमारी मसाला बोड़ी बन के तैयार है उमीद है कि आप लोगों को पसाद आई होगी इसको ज़रूर ट्राइ कीजेगा और कमेंस में मुझे बताइएगा कि आप लोगों को कैसी लगी और अपनी दुआउ में मुझे यार रखेगा अल्ला हाफिज